नमस्कार प्यारे अभ्यर्थियों और साथियों, मैं विवेक सिंह एक बार पुनः आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर जिसका नाम है P C S Mantra by doctor Vivek. हमारा फोकस UPSC सिविल सेवा और हिंदी भाषी राज्यों की PCS परीक्षाएं हैं, लेकिन हमारे लेक्चर हर सरकारी भर्ती परीक्षा के लिए उपयोगी है, क्योंकि हमारे चैनल पर विज्ञान विषय, गैर विज्ञान विषय या इनके करंट अफेयर्स हर विषय के लेक्चर उपलब्ध हैं। इसलिए अपनी संपूर्ण तेज सटीक तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको लेक्चर अपलोड होते ही तुरंत जानकारी मिल सके। स्वागत है आपका जीव विज्ञान के दूसरी कक्षा में। पहली कक्षा में बेसिकली हमने वर्गीकरण समझा था पूरे जीव जंतुओं का, हर तरह के पौधे, बैक्टीरिया सबका एक साथ समझ लिया था कि पांच भाग होते हैं दुनिया भर में जितने भी जीव जंतु हैं। पहले में बैक्टीरिया, दूसरे में प्रोटिस्टा, तीसरे में कवक और चौथा पौधा और पांचवा जंतु। आज इसी पौधा और जंतु को डिटेल में समझेंगे कि इसी में से क्वेश्चन पूछ देता है कि फलां जंतु या फलां पौधा कहाँ से बिलोंग करता है। तो जंतु का पूरा क्लासिफिकेशन, पौधे का पूरा क्लासिफिकेशन समझेंगे और लास्ट में पौधे के कुछ रूपांतरण पूछ देता है कि आलू किसका रूपांतरण है। पौधे में तीन भाग होते हैं बेसिकली ना, तना, जड़ और पत्ती। तो इनके अलग अलग रूपांतरण होते हैं, उसको समझेंगे। पहले जंतु का समझते हैं, फिर बाद में पौधे का समझेंगे। ये आप ही के लिए बनाया हूँ, आज ही बनाया, ये कॉपी में लिखकर। थोड़ा सा क्लियर नहीं है उतना फोटो, उतना स्ट्रॉन्ग कैमरा नहीं था मोबाइल का, लेकिन फिर भी थोड़ा समझ में आ रहा है, मैं बोलूँगा तो समझ जाइएगा आप। तो एनिमल का समझते हैं। तो एनिमल में बेसिकली सबसे पहले दो तरह से करते हैं डिवाइड। पहला ऐसे एनिमल जिसमें केवल सेल्स हैं, टिश्यू नहीं है। आपको बताया था कि हमारे अंदर सैंतीस ट्रिलियन सेल्स हैं और एक विशेष प्रकार के प्रकार की कोशिकाओं के समूह को बोलते हैं टिश्यू। जैसे हड्डी के कोशिकाएं जो हैं वो मिलकर हड्डी की टिश्यू बनाएंगी, ठीक है। दिल की कोशिकाएं जो हैं, दिल की कोशिकाएं मिलकर दिल की दिल के कोशिकाओं का समूह बनाएंगे जिसको बोलते हैं टिश्यू, ठीक है। ऐसे अलग अलग टिश्यू होंगे। लेकिन जो एकदम सिंपल जानवर हैं, सिंपल एनिमल्स हैं, उसके अंदर टिश्यू नहीं होता, सिर्फ कुछ सेल्स का समूह होता है, ठीक है। तो इस सेलुलर लेवल में एक आता है फाइलम। फाइलम अलग अलग होता है, एनिमल्स में अलग अलग फाइलम्स हैं। फाइलम क्या है आपको नहीं जानना है, तो बस ये समझ जाइए कि जो पोरीफेरा नामक फाइलम होता है उसमें टिश्यू नहीं होता, सिर्फ सेल्स होता है। पोरीफेरा साइंस में या इंग्लिश में ही पोर का मतलब होता है छेद। छेद युक्त जो जानवर होते हैं उसको बोलते हैं पोरीफेरा। तमाम तरह के जानवर उसमें रखे जाते हैं। एक फाइलम में नाना प्रकार के जानवर होंगे, तो पोरीफेरा में बहुत से जानवर होंगे। एक जानवर जो आप जानते हैं, सुने होंगे, जो बाजार में बिकता है, स्पंज, ठीक है। स्पंज बिकता है नहाने के लिए। आप एक रहता है, जाली जैसा बना हुआ, बीच में छेद छेद, वो नेचुरल होता है, वो नेचुरल होता है। जो जीवित जानवर होता है वो जब मर जाता है तो उसका स्पंज उठा उठा कर इकट्ठा करते हैं लोग और मार्केट में उसको बेचते हैं। ये देखिए समुद्र के नीचे, समुद्र के पेंदी पर एक प्रकार का स्पंज है। देखिए इसमें छोटे बड़े कई तरह के छेद हैं और ये देखिए बास्केट में बिक रहा है स्पंज। मार्केट में देखा होगा आपने, मार्केट में मिल जाएगा आपको स्पंज। तो यही स्पंज है, इसमें टिश्यू नहीं होता है, सिर्फ सेलुलर लेवल पर होता है। टिश्यू लेवल पर लेकिन अधिकांश जानवर जो दुनिया में पाए जाते हैं अधिकांश टिश्यू लेवल के ही हैं। टिश्यू लेवल में भी दो चीज़ें आ जाती हैं, उनकी सिमेट्री के आधार पर दो भागों में करते हैं उनको डिवाइड। पहला रेडियल सिमेट्री वाले जानवर, दूसरा बाईलेटरल सिमेट्री वाले जानवर। हम लोग बाईलेटरल में आते हैं। बाई मतलब दो, लेटरल मतलब कि साइड का उसका भाग। जैसे कि हम लोग क्या हैं, हमारे बाईलेटरल का वो मतलब होता है कि अगर किसी जंतु को बीचों बीच काट दिया जाए तो एक भाग दूसरे भाग का मिरर इमेज होता है। मिरर इमेज अगर सम, समझिए, कल्पना करिए कि हमें दो भागों में बीचों बीच काट दिया जाए तो एक भाग को जब शीशे में रखेंगे आप तो दूसरा भाग जो शीशे शीशे में जो चीज़ दिखाई दे रहा है वो दिखाई जो दे रहा है वही हमारा दूसरा भाग होगा। कहने का मतलब कि हमारे में लेफ्ट और राइट भाग होगा। हमारे में दो हाथ है, दो पैर है, दो आंखें हैं, दो किडनी है, सब चीज़ें दो दो के संख्या में है। एक लेफ्ट साइड में है, एक राइट साइड में है। तो बीचों बीच काट देंगे तो आधा आधा हम डिवाइड हो जाएंगे। और इसी को बोलते हैं कि हमारे अंदर बाईलेटरल सिमेट्री है। जिन जानवर में ऐसी चीज़ नहीं होती, कहीं से भी काटिए, इसे कोई बॉल हो गया, ठीक है, क्रिकेट की गेंद हो गई या कोई फुटबॉल हो गया, उसको बीच बीच से आधा आधा काटिए, आधा किसी तरीके से काटिए, ठीक है, दो भागों में बढ़ जाएगा, उसमें आप लेफ्ट और राइट नहीं कह सकते। लेकिन हमें हमें आपको एकदम ठीक बीचों बीच काटेंगे तभी लेफ्ट और राइट कह पाएंगे, ठीक है, किसी भी तरीके से काटने पर लेफ्ट राइट नहीं कह पाएंगे आप। तो वही रेडियल का मतलब ये होता है कि उसको भी दो भागों में काट सकते हैं, परंतु उसमें लेफ्ट और राइट जैसा कोई बात, बायां और दायां जैसा कोई बात नहीं होता, तो उसको बोलते हैं रेडियल सिमेट्री। इसमें दो आते हैं, एक आता है फाइलम सीलेंटरेटा और दूसरा फाइलम टीनोफोरा। अब ये क्या है इसको नहीं जानने की ज़रूरत है, जब जूलॉजी पढ़ाऊंगा ऑप्शनल के लिए तो उसमें आपको समझना है, अभी इसकी ज़रूरत नहीं है। बस सिर्फ इतना ध्यान रखिए कि सीलेंटरेटा में कौन आता है, जेली फिश और हाइड्रा। क्वेश्चन हमेशा पूछ देता है कि इसमें से कौन असली मछली है या कौन नकली मछली है। तो कई जानवर के नाम फिश लगा होगा, फिश मतलब मछली, फिश लगा होगा, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो वास्तविक रूप में मछली है।
तो ये जो जेली फिश है तो ये वा, वाकई में मछली नहीं है, ये क्या है? ये तो सीलेंटेरेटा के अंतर्गत है, ये मछली के अंतर्गत नहीं है। मछली के अंतर्गत कौन आता है वो अभी आगे अगली स्लाइड में समझते हैं। तो जेली फिश, ये देखिए इसका फोटो, जेली जैसा होता है, ठीक है, चिपचिपा सॉफ्ट उसका बॉडी होता है, समुद्र में देखिए तैर रहा है जेली फिश, पीछे ये धागे जैसा निकले हुए हैं, आगे छाता जैसा निकला हुआ है, इसको बोलते हैं जेली फिश। टीनोफोरा में कोई काम की चीज़ ऐसी नहीं है जो PCS में पूछ सके, जो पूछेगा वही बताऊंगा, फालतू नहीं बताऊंगा। जूलॉजी बहुत ही बड़ा है, पढ़ने में साल भर लग जाएगा, पूरा लाइन से पढ़ेंगे तो आपको एक दो लेक्चर में ख़त्म करना है। अच्छा, अब आते हैं अपनी वाली सिमेट्री, बाईलेटरल सिमेट्री। तो इसमें कई हैं, ढेर सारे हैं, एक लाइन से समझते हैं। एक होता है ए, अच्छा ये समझिए कि हमारे शरीर में, हम शरीर हमारा अंदर से ठोस नहीं है, अंदर से खोखला है, उसमें कैविटी है। इंग्लिश में साइंस में बोलें तो कैविटी हमारे शरीर के अंदर है। कैविटी मतलब एक गुहा है, एक खाली स्थान समझ लीजिए उसको, कहिए एक खाली स्थान है जिसमें हमारे तमाम तरह के अंग एक तरह से सस्पेंडेड हैं, ठीक है। हमारा आंत हो गया, पेट हो गया, दिल हो गया, किडनी हो गया, ये सब अपने अपने चैम्बर में एक एक बड़ा सा खाली स्थान है, उसमें ये सब अंग अपने अपने छोटे छोटे चैम्बर में लटके हुए हैं, पड़े हुए हैं, ठीक है। अंदर से एकदम ठोस नहीं है। तो हम हमें बोला जाता है कि हम हमारे अंदर एक कैविटी है, और एक कैविटी कैसी है? एक कैविटी ट्रू कैविटी है। मतलब एक कैविटी का जो फीचर होना चाहिए, जो लक्षण होने चाहिए, वो लक्षण क्या है अभी नहीं समझना है आपको। तो इसलिए बोलते हैं कि हमारी जो कैविटी है ट्रू कैविटी है। तो ये देखिए ट्रू कैविटी, एक होता है फॉल्स कैविटी, मतलब कैविटी तो होगा लेकिन उसके कैविटी के सारे लक्षण नहीं होंगे। और एक एक में तो कैविटी ही नहीं है, तो जिसमें कैविटी ही नहीं है उसमें आता है फीता कृमि। ये देखिए फोटो, चपटा शरीर होता है फीते जैसा, ये देखिए फीते जैसा बहुत बड़ा सा पेट के अंदर रोग उत्पन्न करता है, परजीवी होता है, ठीक है। खासकर बच्चों के पेट में ये सब पड़ जाता है, पेट के रोग हो जाते हैं, डॉक्टर उसको बाद में निकालते हैं या दवा दे देते हैं कि वो मर जाए, ठीक है। फीता कृमि बच्चों के नहीं सुनते हैं कि आ, मिट्टी खा रहा था बच्चा और मिट्टी में ये सब होते हैं, मिट्टी खा रहा था और पेट का कीड़ा, पेट में कीड़ा आ गया, तो एक कीड़ा क्या है? यही सब कीड़ा है, ठीक है, फीता कृमि। और ये हो गया जिसमें कि बॉडी कैविटी है ही नहीं है। आपको नहीं ये सब समझना है कि बॉडी कैविटी क्या है, कैसे है, बस ध्यान रखिए कि सब एनिमल्स हैं और फीता कृमि एक तरह का बाइलेटरल सिमेट्री वाला एनिमल है।
दूसरा इसमें फॉल्स कैविटी। फॉल्स कैविटी में निमेटोडा, निमेटोडा फाइलम या एस्क्लेमेंथी जिसी को बोलते हैं, इसमें आता है एस्केरिस। रोग हो जाता है बच्चों का, इसलिए बता रहा हूँ एस्केरिस का नाम। एस्केरियासिस नामक रोग हो जाता है। अधिकांशतः बच्चों को ही रोग होता है क्योंकि ये मिट्टी वगैरह खा लेते हैं, तो उसी में सब गंदगी में पाए जाते हैं। बस इससे ज़्यादा नहीं समझना है आपको, थोड़ा सा यहाँ समझना है नीचे वाले में, जो जिसके अंदर सच्ची कैविटी है, ट्रू कैविटी है, यूसिलोमेट है। पिछले लेक्चर में मैं बताया था कि दो तरह के जानवर होते हैं, दो तरह के जीव जंतु, सॉरी हर तरह के जीव जंतु दो प्रकार के हो सकते हैं। पहला प्रोकैरियोट, दूसरा यूकैरियोट। बताया था कि यू मतलब ट्रू, कैरियोट मतलब न्यूक्लियस, जिसके अंदर न्यूक्लियस के सारे गुण हों उसको बोलते हैं यूकैरियोट। तो यू जहाँ भी साइंस में लग जाए इसका मतलब ट्रू, सच्चा, उसके सारे लक्षण उसमें हैं। तो यूसिलोमेट, you मतलब ट्रू, सिलो मतलब cavity, true cavity. True true cavity में कितने ऐसे कौन कौन से जानवर जिसके अंदर ट्रू कैविटी है, तो पहला आता है फाइलम एनिलीडा। एनिलीडा में केंचुआ हो गया, आपका जोंक हो गया, ठीक है। इनके अंदर बहुत से फीचर होते हैं। एक फीचर इनका ये होता है कि बॉडी जैसा लगता है कि छोटे छोटे भागों में बटा हुआ है, छोटे छोटे भागों से मिलकर बना हुआ है। ये देखिए जोंक का फोटो, आगे का देखिए, ये लाइन लाइन दिख रहा है, लग रहा है कि बॉडी छोटे छोटे कई भागों से मिलकर सट कर बना हुआ है। केचुआ भी ऐसा देखेंगे बीच में ऐसे खाँचे खाँचे होते हैं, ठीक है, गड्ढे गड्ढे, गड्ढा उभार गड्ढा उभार। केचुआ केचुआ का पूरी बॉडी देखिए आप, जो खेतों में बोला जाता है ना, केचुआ किसान के मित्र होते हैं। किसान के मित्र क्यों होते हैं? क्योंकि मिट्टी को, मिट्टी में रहते हैं, ठीक है, मिट्टी में रहकर उसको इस तरह से खाते हैं कि मिट्टी, ज़मीन का नीचे का जो मिट्टी है वो ऊपर आ जाता है, ठीक है, नीचे का जो उपजाऊ मिट्टी है वो ऊपर आ जाता है, मिट्टी का मिक्सिंग होता रहता है, इसे मिट्टी की जो उर्वरा क्षमता है वो बनी रहती है, इसलिए बोलते हैं केचुआ किसान का मित्र होता है। तो एनिलिडा में केचुआ जो का ज्ञान का शरीर में बोलते हैं कि सेगमेंट है, छोटे छोटे ऐसा सेगमेंट से मिलकर बने हुए हैं। दूसरा जो महत्वपूर्ण जो PCS में हमेशा पूछते रहता है वो आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोपोडा को अगली स्लाइड में डिटेल में समझे कि अभी तक उसको रुकते हैं, आगे बढ़ते हैं। फिर आता है मोलस्का, इसमें घेंघा वगैरह आता है, ठीक, घेंघा हो गया। और जो पर्ल ऑयस्टर, जो मोती, जो प्राकृतिक मोती होता है, मोती कैसे बनता है? एक तो प्लास्टिक का हो गया, उसकी बात नहीं कर रहा हूँ। मोती कैसे बनता है? मोती नेचुरल होता है, प्राकृतिक होता है। ये इसी मोलस्का फाइलम के अंतर्गत कुछ जंतु होते हैं, उनके शरीर में वो प्राकृतिक रूप से बनता है, परंतु उसका कल्चर भी करते हैं। उसका जापान वगैरह में काफ़ी कल्चर होता है, काफ़ी मतलब इकोनॉमी में काफ़ी अर्थव्यवस्था में लाभ देता है। तो ये देखिए एक आदमी हाथों से पकड़ा हुआ है ये क्या है? ये पर्ल ऑयस्टर नामक पर्ल ऑयस्टर नामक एक जंतु है। देखिए छोटे छोटे कई मोती इसमें दिख रहे हैं, चमकदार मोती, गोल गोल, ठीक है। तो ये कॉमर्शियल इनका कल्चर किया जाता है, इनके अंदर मोती पैदा करके मार्केट में उसको बेचा जाता है। तो ये घेंघा हो गया, पर्ल ऑयस्टर हो गया, सीपी हो गया, ठीक है। गांव में पहले सीपी से ये सब आलू वगैरह छिलने छिलनी पहले नहीं होती थी उतनी, तो सीपी से ही छिलते थे। हमारे ही बाल्यकाल में दादी लोग थे तो सीपी से छिला करते थे। अब तो खैर स्टील के बने हुए तमाम चीज़ें आ गई मार्केट में। तो यही सब इसमें आते हैं, घेंघा, सीपी, ठीक है। अच्छा, इकाइनोडर्मेटा, इकाइनोडर्मेटा में आता है स्टार फिश, स्टार मछली, ठीक है। इसमें देखिए स्टार मछली समुद्र में पाई जाती है, पांच भुजा इसमें है, ठीक है। ऊपर कांटे कांटे जैसे लग रहे हैं, तो इस तरह से भुजा जैसा रहे, तारा जैसा दिखे, तारा मछली या स्टार फिश। तो देखिए यहाँ भी फिश लगा है, लेकिन ये फिश नहीं है। फिश को समझेंगे अभी अगली स्लाइड में कि फिश किस में आता है, ठीक है। वो तो वर्टिब्रेट में आता है ना, ये सब नहीं है, ये सब इनवर्टिब्रेट्स हैं। इसमें कशेरुक दंड नहीं है, इसमें रीढ़ की हड्डी नहीं है। अभी तक जितना हमने पढ़ा ना, इसमें रीढ़ की हड्डी नहीं है। रीढ़ की हड्डी किसमें होती है? रीढ़ की हड्डी होती है वर्टिब्रेट्स में। वर्टिब्रेट एक प्रकार का कॉर्डेट है, तो एक कॉर्डेट। अब कॉर्डेट को समझेंगे अलग से और आर्थ्रोपोडा को अलग से समझेंगे। तो अब तक हमने समझा कि जिन जानवरों में रीढ़ की हड्डी नहीं होती वो कितने प्रकार के होते हैं, क्या क्या नाम है, अलग अलग वर्गों में कौन कौन से जानवर हैं। उसी में से एक बिना रीढ़ की हड्डी वाला है आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोपोडा जिसमें से हमेशा सवाल पूछ देता है PCS में। इसमें बेसिकली यही सवाल पूछ देता है कि चार ऑप्शन दे देगा, पूछेगा कि इसमें से कौन एक जानवर बाकी की तरह नहीं है या बाकी से अलग है। तो अलग किस आधार पे होता है इसी को समझते हैं पहले, लेकिन समझते हैं कि आर्थ्रोपोडा का मतलब क्या होता है। तो पोडा मतलब पैर होता है, पोडा मतलब पैर होता है, लेग्स होता है। आर्थ्रो मतलब जुड़ा हुआ, जुड़ा हुआ। तो ये देखिए नीचे बड़ा सा फोटो है मधुमक्खी का, इसके देखिए पैर हैं, तीन इधर हैं, तीन इधर है, मतलब छः पैर हैं या तीन जोड़ी पैर हैं। और पैर देखिए, एक पैर को देखिए आप, छोटे छोटे भाग दिख रहे हैं उसके ना, लग रहा है कि एक पैर में कई छोटे छोटे भाग आपस में जुड़े हुए हैं। इसी जुड़े हुए के वजह से ही इसको बोलते हैं आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोपोडा मतलब ऐसा, आर्थ्रोपोडा में वो जंतु आएंगे, वो जीव जंतु आएंगे जिनके पैर जुड़े रहेंगे। अच्छा, तो पैर जुड़े रहेंगे ये तो कॉमन हो गया, लेकिन पैर कितने रहेंगे इसी आधार पर अलग अलग भागों में विभाजित करते हैं और इसी में PCS में पूछ देता है। तो कई भाग होते हैं, कई क्लास होते हैं, हम मेन मेन समझ लेते हैं जो पूछता है। तो पहला होता है एराक्निडा।
अराक्निडा नामक क्लास होता है, उसमें कौन कौन से जंतु आते हैं? उसमें आते हैं स्पाइडर मतलब मकड़ी, और क्या आता है स्कॉर्पियन, और क्या आता है माइट और टिक। स्पाइडर मकड़ी, मकड़ी आप देखे होंगे, ये देखिए नीचे फोटो मकड़ी का, एक दो तीन चार पैर इधर, चार पैर इधर। तो मकड़ी में कितने हैं? आठ पैर हैं, आठ पैर हैं। तो चार जो ऑप्शन दे देगा ना कि इसमें से चुनिए कि कौन बाकी से अलग है, तो ऐसा अक्सर ऐसा रहेगा कि इसमें एक यही मकड़ी वाला क्लास का रहेगा, एक स्पाइडर रहेगा या स्कॉर्पियन रहेगा या माइट रहेगा या टिक रहेगा, ठीक है। तो उसमें आठ पैर होंगे तो वो अलग हो जाएगा। बाकी जो तीनों ऑप्शन रहेंगे उसमें सिर्फ छः पैर रहेंगे। छः पैर वाले कौन कौन हैं? छः पैर वाले आते हैं इंसेक्टा में। इंसेक्टा में इंसेक्टा में देखिए नाम पढ़ रहा हूँ, जितने भी नाम पढ़ूंगा सभी में सिर्फ छः पैर रहेंगे, आठ नहीं रहेंगे। आठ किस में होते हैं? मकड़ी में। आठ किस में होते हैं? बिच्छू में, ठीक है, और माइट और टिक में। लेकिन अभी जो पढ़ने जा रहा हूँ उसमें सिर्फ छः रहेंगे। कौन कौन सा पढ़ने जा रहा हूँ? कॉकरोच, मच्छर, जो घर में मक्खी पाई जाती है वो, टिड्डा, ठीक है, तितली, मधुमक्खी, ये दिखाई दिया छः पैर है। सिल्वर फिश, देखिए यहाँ पर भी फिश लगा हुआ है सिल्वर नाम का, ये भी मछली नहीं है, ये भी असली मछली नहीं है। तो सिल्वर फिश देख लिया आपने, ठीक है, उधर जेली फिश देख लिया था, तो ये सब मछली नहीं होते हैं। तो कॉकरोच, मच्छर, मक्खी, टिड्डा, तितली, मधुमक्खी, ये सब क्या है इसमें? इसमें छः ही पैर हैं, आठ पैर नहीं हैं। तो ये सब एक प्रकार के हो गए, मकड़ी एक प्रकार का हो गया। तो समझ गए बात आप? तो ऑप्शन में देखिएगा तो इस तरह से आप लगा देंगे। मकड़ी अलग हो गया, ठीक है, मकड़ी जैसा ही बिच्छू हो गया, मकड़ी बिच्छू अलग हो गए, बाकी सब एक तरह से अलग समझिए आप। अच्छा, तो एराक्निडा समझ लिया, इंसेक्टा समझ लिया, एक और क्लास समझ लेते हैं क्रस्टेसिया। क्रस्टेसिया में प्रॉन आता है, जो खाते हैं आपने झींगा मछली। झींगा मछली भी मछली नहीं है। झींगा मछली किस में आता है? आर्थ्रोपोडा में आता है, ये इनवर्टिब्रेट है। मछली क्या होता है? मछली वर्टिब्रेट होता है, उसमें रीढ़ की हड्डी पाई जा सकती है, परंतु इसमें आर्थ्रोपोडा में रीढ़ की हड्डी नहीं है, ये तो इनवर्टिब्रेट है। तो जो झींगा मछली जिसको बोलते हैं प्रॉन, ये देखिए फोटो ऊपर, इसमें दस पैर होते हैं, झींगा मछली में दस पैर होते हैं। केकड़ा, ठीक है, केकड़ा हो गया। क्रे फिश, देखिए क्रे फिश का ये फोटो है, तो ये देखिए ये भी असली फिश नहीं है, तो क्रे फिश हो गया, सिल्वर फिश हो गया, जेली फिश हो गया, ये सब असली मछली नहीं है। असली असली मछली का बारी अब आ रहा है धीरे धीरे, उसको देखते हैं।
तो हमने अब तक ऐसे जानवरों को पढ़ लिया जिसके अंदर रीढ़ की हड्डी है ही नहीं, रीढ़ की हड्डी है ही नहीं, और जिनमें रीढ़ की हड्डी है या रीढ़ की हड्डी से पहले वाली संरचना है उसको बोलते हैं कॉर्डेटा। कॉर्डेटा, कॉर्ड मतलब रस्सी होता है सामान्य भाषा में, वो रस्सी एक विशेष प्रकार की रस्सी, इसको बोलते हैं नोटोकार्ड। कॉर्डेटा में वो जंतु होते हैं जिसके अंदर कभी न कभी नोटोकार्ड नामक चीज रहती है। नोटोकार्ड क्या है आपको बिल्कुल नहीं समझना है, इसलिए मेन आ जाते हैं अपने मुद्दे पर। तो कॉर्डेटा कई प्रकार के होते हैं, एक प्रकार जो विशेष प्रकार के जिसमें हम लोग आते हैं वो होता है वर्टिब्रेटा। वर्टिब्रेटा में क्या होता है कि नोटोकार्ड जो भ्रूणीय अवस्था में नोटोकार्ड होता है वो बाद में पैदा होने के बाद या एडल्ट में, सॉरी पैदा होने के बाद से ही पैदा होने के बाद से रीढ़ की हड्डी में बदल जाता है। ठीक है, भ्रूणीय अवस्था में नोटोकार्ड होता है, लेकिन पैदा होते ही वर्टिब्रल कॉलम में या रीढ़ की हड्डी में, रीढ़ की हड्डी है ना हमारे पीछे, अच्छा आगे पीछे हमारे, हम थोड़ा सा अपना बात कर लेते हैं मनुष्य का, तो बता ही दिया कि हमारे अंदर बाइलेटरल सिमेट्री है। ठीक है, बाइलेटरल सिमेट्री मतलब बीच से काट देंगे आधा आधा तो हमारा एक लेफ्ट साइड और एक राइट साइड कह सकने लायक चीज़ दो भाग में मिल जाएगा। और ये देखिए हमारा जो सामने का पोर्शन है, मुंह वाला पोर्शन, पेट वाला पोर्शन, उसको बोलते हैं वेंट्रल सरफेस, वेंट्रल सतह। और जो पीछे का हमारा पोर्शन है, पीठ वाला, रीढ़ की हड्डी वाला, उसको बोलते हैं डॉर्सल। तो हम लोग डॉर्सल वेंट्रल हमारे में दो साइड होता है, ठीक है, डॉर्सल और वेंट्रल। जैसे मान लीजिए किडनी का ऑपरेशन होना है तो किडनी का ऑपरेशन कैसे होगा, आपको पेट के बल लेटाएंगे, आपका पीठ ऊपर रहेगा, पीठ डॉक्टर की तरफ रहेगा, रीढ़ की हड्डी की तरफ से चीरा लगाएगा और किडनी का ऑपरेशन होगा। तो किडनी एक तरह से पीछे के साइड में है, रीढ़ की हड्डी की तरफ है, ठीक है, रीढ़ की हड्डी हो गई, किडनी हो गई, पीछे के साइड में है। दिल का ऑपरेशन सामने से करेंगे, वेंट्रल साइड से करेंगे, ठीक है, पेट के साइड से करेंगे। तो ये सब अंतर समझे रहिए आप, और ये तमाम चीज़ें हैं उस पर हम नहीं घुसते हैं, फोकस रहेंगे हम PCS पर, ठीक है। UPSC में भी यही सब चीज़ें पूछेगा, साइंस कठिन नहीं पूछता जहाँ तक सिविल सर्विसेज या सरकारी भर्ती परीक्षाओं का सवाल है। अच्छा, तो वर्टिब्रेटा में बात करें, इसमें दो चीज़ें आती हैं, पहला तो मछली और दूसरा टेट्रापोडा। अब देखिए यहाँ मछली आ गया ना, अब एक स्लाइड और आगे में देख लेंगे कौन कौन से असली मछली है। तो मछली ये आ गया, टेट्रापोडा अलग, टेट्रा मतलब चार, पोडा मतलब पैर, अभी पढ़े थे ना आर्थ्रोपोडा, पोडा मतलब पैर, टेट्रा मतलब चार। तो मछली अलग हो गई या चार पैर के जानवर अलग हो गए। चार पैर के जानवर में ढेर सारे हैं। पहला एम्फीबिया, इसमें मेढक आ गया, टोड आ गया, ठीक है। एम्फीबिया, एम्फी मतलब दोनों, एम्फी मतलब उभय, दो जगह, दो जगह क्या, जल और स्थल, पानी में भी रह सकता है और जमीन पर भी रह सकता है। तो इसमें कौन? मेढक। दूसरा रेप्टिलिया, रेप्टिलिया सरकने वाले जंतु, सरकने वाले जंतु, जिसमें मगरमच्छ हो गया, ठीक है, सांप हो गया, सब इसी में आ जाते हैं। तीसरा इसमें जो कैटेगरी है वो पक्षी का है, पक्षी। और चौथा मैमल्स या स्तनधारी। स्तनधारी, स्तनधारी मतलब उसके अंदर स्तन रहेगा, स्तन ग्रंथि रहेगी बच्चों को दूध पिलाने के लिए। स्तन ग्रंथि क्या है? बच्चे को दूध पिलाने के लिए एक संरचना है शरीर के अंदर, माता के अंदर, ठीक है। तो स्तनधारी, और भी लक्षण होते हैं स्तनधारी के, बाल होते हैं, बाल सब में नहीं होते हैं, ठीक है, आ, बाल होंगे और प्लेसेंटा होगा, ठीक है, मैमरी ग्लैंड होगा, निप्पल होगा, तमाम चीज़ें होती हैं, उसमें डिटेल में हम नहीं समझते हैं। और ध्यान ये रखिए कि जो पक्षी हैं और मैमल्स हैं ये होते हैं समतापी, इनका तापमान शरीर का हमेशा एक ही जैसा रहेगा, चाहे बाहर सर्दी पड़ रही हो, बाहर गर्मी पड़ रही हो, बाहर कोई भी मौसम हो, बाहर का तापमान जो भी हो, हमारे शरीर का तापमान, हमारे शरीर का तापमान या कोई पक्षी है, ठीक है, कोई कबूतर है, चिड़िया है, उसका शरीर का तापमान हमेशा सेम रहेगा। और जबकि इधर जो हो गए, ये मछली हो गया, मेढक हो गया, सांप हो गया, मगरमच्छ हो गया, इनका तापमान जो बाहर का वातावरण है उसके तापमान के आसपास बना रहता है, उनका तापमान बदलता रहता है, ठीक है। तो आप देखते नहीं हैं वीडियो या फोटो में कि मगरमच्छ धूप बाहर पानी से निकलकर बाहर धूप सेकता है, ठंडा जब हो जाता है शरीर उसका ना, तो उसको धूप सेकना पड़ेगा, नहीं तो मर जाएगा, नहीं तो मर जाएगा, ठीक है। अच्छा, अब मैमल्स में डिटेल में समझते हैं तो मैमल्स में तीन क्लास होता है, एक होता है प्रोटोथेरिया, एक होता है मेटाथेरिया, एक होता है यूथेरिया। देखिए यू फिर से लग गया, यू मतलब ट्रूथेरिया, इसमें हम लोग हैं, हम लोग सबसे एडवांस मैमल्स हैं, मतलब कि यूथेरिया है। अभी क्या है इसको नहीं समझते हैं, सिर्फ इतना समझेंगे कि प्रोटोथेरिया में कौन आता है और क्या होता है। तो प्रोटोथेरिया में क्या होता है कि ऐसे मैमल्स आते हैं, मैमल मतलब कि मैमरी ग्लैंड तो रहेगा जरूरी, ऐसे मैमल आते हैं, ऐसे स्तन ग्रंथि धारण करने वाले जंतु आते हैं जो कि सीधे बच्चे नहीं देते। हमारे में क्या होता है, सीधे बच्चे देती है माता ना, इसमें सीधे बच्चे नहीं देते, इसमें अंडा देता है, इसमें अंडा देता है, अंडा से बच्चा निकलता है, ठीक है। अंडा देगा और अंडा से बच्चा निकलेगा, लेकिन इसमें मैमल का भी गुण रहेगा, मैमरी ग्लैंड भी रहेगा, मैमरी ग्लैंड तो रहेगा लेकिन निप्पल नहीं रहेगा, निप्पल या टीट नहीं रहेगा, ठीक है, निप्पल नहीं रहेगा। मैमरी ग्लैंड के ऊपर इसका उदाहरण पूछ देता है कि ये किस में आता है, तो ये आपका उत्तर होगा कि ये मैमल है। कौन मैमल है? इकिडना। इकिडना, इसका दूसरा नाम है स्पाइनी एंट ईटर। स्पाइनी मतलब कि कांटेदार चींटी खाने वाला। तो ये देखिए कांटा इसके शरीर में लगा हुआ छोटा सा होता है, बाहर नुकीली चोंच है, ना, ये चींटी खोज रहा है, चींटी खाएगा, नाश्ता करेगा चींटी का। दूसरा इसमें आता है डकबिल मोल, तो इसका नाम ध्यान रखिए। दूसरे में आता है मेटाथेरिया। मेटाथेरिया में आते हैं पाउच वाले जंतु। आप जानते हैं कि हमारे में माता सीधे बच्चे को जन्म दे देती है, बच्चा आ जाता है बाहर, ठीक है, उसके बाद बच्चा माता पर निर्भर नहीं रहता। लेकिन मेटाथेरिया में बच्चा जन्म के बाद भी माता पर शुरुआती वर्षों तक निर्भर रहता है। ये देखिए माता है, कंगारू है, माता के शरीर में नीचे एक पाउच बना हुआ है, स्किन का एक एक्सटेंशन है, उसके त्वचा का ही एक प्राकृतिक एक्सटेंशन है, उसी में बच्चा बैठा हुआ है। तो ये हो गया मार्सुपियल्स। यूथेरिया जिसमें कि हम लोग आते हैं, उसमें अब नहीं घुसेंगे अंदर हम। आगे देखते हैं तो थोड़ा सा देख लेते हैं कौन कौन असली जंतु है, कौन असली फिश है, कौन असली मैमल्स है। तो पूछ जाता है सवाल हमेशा। तो रियल फिश में दो सब बता दें, जेली फिश वगैरह सब रियल फिश नहीं है। रियल फिश में कैट फिश और सी हॉर्स, ठीक है, कैट फिश और सी हॉर्स। ये देखिए सी हॉर्स, इसका मुंह घोड़े जैसा है, ठीक है, तो लेकिन है मछली। क्या है? मछली है, ठीक है, ये हॉर्स नहीं है, मैमल नहीं है, ये मछली है। और एक तरह से कैट फिश, इसका फोटो नहीं लगाया हूँ। मैमल्स में देख लेते हैं जो असली मैमल्स हैं, जिसके अंदर मैमरी ग्लैंड जरूर रहेगा, स्तन ग्रंथि जरूर रहेगी, वो कौन है? तो उसमें समुद्री गाय, ये देखिए समुद्री गाय है, ठीक है, समुद्री शेर, हम्म, डॉल्फिन, डॉल्फिन, ये देखिए डॉल्फिन उछल रही है पानी से, खेल दिखाते हैं डॉल्फिन का लोग विदेशों में खासकर। सील मछली हो गई, ठीक है, सील मछली नाम उसका जरूर पड़ गया है, लेकिन वह क्या है, वो मैमल है, मछली नहीं है। व्हेल मछली। अच्छा, मछली जनरली हम देखिए एक सामान्य आदमी क्या समझता है कि पानी में रहने वाला मछली जैसा दिखने वाला जंतु कोई, उसको मछली बोल देते हैं। लेकिन जूलॉजी अगर आप पढ़ रहे हैं तो मछली का अलग कैटेगरी होता है, तो ये सब मछली नहीं है, सील मछली नहीं है, व्हेल मछली नहीं है, ये सब क्या है, ये सब मैमल्स हैं। मैमल है मतलब ये सब बच्चे देंगे, ठीक है, इसके अंदर मैमरी ग्लैंड होगा, अंडे नहीं देंगे, ये सब अंडा नहीं देगा। अंडा देना तो एक पुराना हो गया ना, इकिडना, स्पाइनी एंटीटर एक पुराने प्रकार का मैमल हो गया, जो एडवांस मैमल होगा सीधे बच्चा देगा, ठीक है, तो ये सब बच्चे देने वाले हैं। फेल हो गया, चाहे सील हो गया, चाहे डॉल्फिन हो गया, ये सब सीधे बच्चे देंगे, अंडा नहीं देंगे, ठीक है। दूसरा इसमें ये देख लेते हैं अंतिम, एक वानर की कैटेगरी हो गई, एक होती कपी कैटेगरी। तो वानर में लंगूर आ गया, बंदर आ गया। कपी में कपी में ही मनुष्य आता है, लेकिन मनुष्य पहले भी तमाम लोग हुए, वो कौन हुए? तो एक होता है हीन कपी, एक होता है महाकपि। हीन मतलब छोटा छोटा होता है। ये देखिए गिब्बन, ये देखिए गिब्बन का फोटो, छोटा सा बंदर जैसा होता है गिब्बन, लेकिन बंदर नहीं है, ये तो कपी है, बंदर नहीं है, तो ये गिब्बन हो गया। लेकिन जो बड़े बड़े होते हैं उसमें गोरिल्ला, चिंपैंजी, ओरंगुटान, गोरिल्ला सबसे बड़ा कपी होता है। गोरिल्ला खतरनाक होता है, भारी भरकम होता है।
डेंजरस हो सकता है उसके पास जाना। गोरिल्ला, चिंपैंजी, ओरंगुटान। चिंपैंजी सबसे बुद्धिमान होता है, मनुष्य के बाद सबसे बुद्धिमान जानवर चिंपैंजी है। मनुष्य का जो डी एन ए है चिंपैंजी में भी उसका निन्यानवे परसेंट डी एन ए मैच करता है। चिंपैंजी का निन्यानवे परसेंट डी एन ए मनुष्य से मैच करता है। चिंपैंजी सबसे बुद्धिमान है मनुष्य के बाद, मनुष्य सबसे बुद्धिमान प्राणी है। तो इसी कपी में मनुष्य आ गया, महाकपि में। लंबा हो रहा है लेकिन क्या करिएगा, मेहनत करना पड़ेगा ना, मेरे साथ करिए। हम तो बहुत कुछ पढ़ा देंगे लेकिन उतना पकड़ नहीं पाएंगे, आप बोर हो जाएंगे, इसलिए छोटा छोटा रखा हुआ हूँ। फिर भी चलिए आज की लास्ट स्लाइड है, ठीक है। तो जंतु का पढ़ लिया हम लोग विभाजन, अब देख लेते हैं पौधा का। अच्छा, पौधा का शुरू करने से पहले ये चीज़ समझिए आप कि जीवन की उत्पत्ति हुई थी पानी के अंदर, और पानी कौन सा? मीठा पानी नहीं, समुद्री पानी, फ्रेश वाटर नहीं, मरीन वाटर में, समुद्री जल में जीवन की उत्पत्ति हुई। जीवन की उत्पत्ति में पहले कौन आए? पहले बैक्टीरिया आए। बैक्टीरिया में भी कौन? Blue green bacteria. Bacteria में कौन? ब्लू ग्रीन बैक्टीरिया, ठीक है, नीला हरा बैक्टीरिया या नीला हरा शैवाल भी बोल देते हैं उसको, ठीक है, ब्लू ग्रीन बैक्टीरिया या उसको साइनो बैक्टीरिया भी बोल देते हैं। तो पहले यही आए थे, इन्हीं से पौधे का विकास हुआ है, ठीक है। दूसरा चीज़ समझिए आप कि आप जानते हैं कि पौधे अपना भोजन स्वयं बना सकते हैं। भोजन स्वयं कैसे बनाते हैं? क्योंकि अंदर उनके अंदर हरा रंग का क्लोरोप्लास्ट होता है। क्लोरोप्लास्ट के अंदर हरा रंग का पिगमेंट होता है, वर्णक होता है, जिसको बोलते हैं क्लोरोफिल। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, पौधा अपना भोजन स्वयं बना सकते हैं, इसके लिए उसको बोलते हैं उत्पादक, इसीलिए पौधा को बोलते हैं प्रोड्यूसर। पौधा अपना भोजन कैसे बनाता है? क्योंकि उसके अंदर होता है क्लोरोप्लास्ट, और क्लोरोप्लास्ट के अंदर होता है क्लोरोफिल। और क्लोरोफिल के अंदर पूछ देता है सवाल कि कौन सा तत्व होता है, तो होता है मैग्नीशियम, एम जी, जिसको शॉर्ट में लिखते हैं एम जी। मैग्नीज तो एम एन लिखते हैं, वो अलग हो गया। क्लोरोफिल के अंदर मैग्नीशियम। तो क्लोरोप्लास्ट की वजह से पौधा अपना भोजन खुद बना सकता है। ये क्लोरोप्लास्ट क्या है? ये क्लोरोप्लास्ट वाकई में यही ब्लू ग्रीन एल्गी है या ब्लू ग्रीन बैक्टीरिया है, जो कि सबसे पहले जीवन की उत्पत्ति जो हुई तो यही सब आए पहले, सबसे पहले पौधा नहीं आया। तो यही सब पौधा के अंदर, कोशिका के अंदर घुसकर क्लोरोप्लास्ट के रूप में हैं, क्लोरोप्लास्ट के रूप में हैं। तो इस चीज़ को समझे रहिए कि पौधा के अंदर जो क्लोरोप्लास्ट है वो वास्तव में ब्लू ग्रीन बैक्टीरिया ही है या ब्लू ग्रीन एल्गी ही है। ये दोनों का शब्द मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि अभी आपको कंफ्यूज नहीं करना चाहता। Blue green algae, blue green bacteria को आप फिलहाल एक ही समझे रहिए, उससे आपका प्रभावित नहीं होगा नंबर, ऐसा सवाल नहीं पूछेगा PCS में या UPSC में।
तो ये पौधा समझ लिए आप। अब पौधा में भी तमाम हैं, जो आज फल वाले हम पौधे समझते हैं वो तो आते हैं एंजियोस्पर्म में, लेकिन उसके पहले एंजियोस्पर्म समझते हैं भी, रुकिए। तो पहले भी तमाम आए, पहले आए ब्रायोफाइट, फिर आए उससे बने टेरिडोफाइट, फिर बना जिम्नोस्पर्म, फिर बना एंजियोस्पर्म। अच्छा, ब्रायोफाइट में क्या होता है कि बीज नहीं होता, पौधे में बीज होता ही नहीं है। दूसरा होता है टेरिडोफाइट। टेरिडोफाइट से धीरे धीरे बीज की शुरुआत होती है, वास्तविक रूप से नहीं लेकिन स्पोर के रूप में बीज की शुरुआत होती है। ये देखिए फोटो टेरिडोफाइट का, देखे होंगे आप, सजावट के रूप में लगाते हैं इसको। ये है टेरिडोफाइट, ये एंजियोस्पर्म नहीं है, ये टेरिडोफाइट। तीसरा होता है जिम्नोस्पर्म। जिम्नो का मतलब ये होता है कि नेकेड, ठीक है, मतलब किसी आवरण से घिरा हुआ नहीं, खुला, एकदम खुला। स्पर्म मतलब यहाँ पर बीज। जिम्नोस्पर्म में ऐसे पेड़ आते हैं जिसके ऊपर इस तरह से बीज, जो बीज लगा रहता है वो किसी आवरण से घिरा नहीं रहता है। इसमें देवदार का पेड़ आए, जैसे मैं शिमला में रहता हूँ तो यहाँ इतनी ऊंचाई पर देवदार के पेड़ पाए जाते हैं जो कि क्या है, जिम्नोस्पर्म है। इसमें बीज बाहर से घिरा नहीं रहता किसी दीवार से। ये देखिए जिम्नोस्पर्म का बीज, ये देखिए बीज, बड़े बड़े बीज है ना इस तरह से, लेकिन ये खुला दिख रहे हैं आपको आंखों से, ये बाहर से घिरे हुए नहीं हैं। एंजियोस्पर्म में ऐसे पेड़ आते हैं जिसके अंदर बीज फल के अंदर रहता है, बीज खुले में नहीं रहेगा। इसे ध्यान रखिए, एंजियोस्पर्म में ऐसे पेड़ आते हैं जिसके अंदर बीज फल के अंदर रहेगा। जो भी आप फल खाते हैं, चाहे सेब हो गया, अमरूद हो गया, ठीक है, कुछ भी हो गया, पपीता हो गया, तो क्या होता है, अंदर बीज होता है ना। आम हो गया, संतरा हो गया, अंदर बीज होगा, नींबू हो गया, अंदर बीज है, बाहर बाहर एक फल, एक आवरण है। बीज किसी चीज़ के अंदर पड़ा हुआ है, बीज बाहर खुले में नहीं दिख रहा है आपको। तो ऐसे पौधों को बोलते हैं एंजियोस्पर्म। ये बात समझ गए आप। अच्छा, अब देखते हैं अब देखते हैं कि फल बना कैसे। तो फल बना कैसे? फल फूल के ही फूल के ही एक भाग से बनता है, फूल के ही एक भाग से बनता है। कैसे बनता है, पहले देखते हैं फूल के भाग क्या है। ये देखिए छोटा सा फूल है, फूल में क्या क्या चीज़ें हैं, ये देखिए लाइन से लिखा हुआ है, ठीक है। एक फूल है जिसमें ये पीला पीला, इसको बोलते हैं पेटल, इसको बोलते हैं पेटल। ये जो नीचे छोटा छोटा हरा हरा निकला हुआ है उसको बोलते हैं सेपल।
और दो चीज़ें और होती हैं मुख्यतः इसमें। एक होता है मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, पुरुष जननांग, और एक होता है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, मादा जननांग। ठीक है, यही मादा जननांग का जो एक हिस्सा होता है वही बाद में जाकर फल बन जाता है। ये सब सेपल और पेटल झड़ जाएंगे, केवल मादा जननांग बच जाएगा, वही बाद में फल बन जाएगा। अच्छा, देखते हैं तो मादा जननांग पुरुष जननांग में है क्या। तो ये देखिए मादा जननांग, मादा जननांग में ये ओवरी है। ठीक है, ये जो फूला हुआ पोर्शन दिख रहा है नीचे आपको, किसी घड़े जैसा दिख रहा है, ये क्या है, ओवरी है। और बीच में उसके छोटे छोटे गोल गोल दिख रहे हैं, वो हैं ओव्यूल्स, ओवरी और ओव्यूल। यही ओवरी बाद में फल बन जाएगा और यही ओव्यूल बाद में बीज बन जाएंगे। ये समझ रहे हैं आप, यही ओवरी जो है यही फल या फल की दीवार बन जाएगी और ओव्यूल बीज बन जाएंगे, ओव्यूल बाद में बीज बन जाएगा। अच्छा, ओवरी के ऊपर क्या है? ओवरी के ऊपर स्टाइल है और स्टाइल के ऊपर क्या है, स्टिग्मा। स्टिग्मा एक तरह का एक प्लेटफॉर्म जैसा, एक सरफेस जैसा चपटा सा रहेगा और स्टिग्मा को ओवरी से जोड़े रहेगा एक लंबा सा स्टाइल। यही स्टाइल और स्टिग्मा क्या होता है, केसर। पूछ देता है ना केसर क्या है, जो कश्मीर में सबसे ज़्यादा केसर कश्मीर में उगता है, करेवा मिट्टी में उगता है, करेवा नामक मिट्टी में। तो ये केसर क्या है, केसर यही स्टाइल और स्टिग्मा है, केसर यही स्टाइल स्टिग्मा है। और नीचे जो ओवरी बताया वो फल की दीवार हो गई और ओव्यूल बीज हो गया। ठीक है, तो ये हो गया मादा जननांग के बारे में। जहाँ तक पुरुष जननांग की बात है तो इसमें कुछ भाग हैं, जैसे एक फिलामेंट हो गया लंबा सा, और ऊपर क्या हो गया, ऊपर हो गया एंथर, ऊपर हो गया एंथर। ठीक है, तो स्टाइल और एंथर को मिलाकर बोलते हैं स्टेमन। स्टेमन। इसी एंथर के अंदर आता है पॉलन ग्रेन, पॉलन ग्रेन। बस इससे आगे नहीं समझना फिलहाल आपको। अब हम सीधे आ जाते हैं कि जो पूछता है कि फलां चीज़ किस चीज़ का रूपांतरण है, तो आप जानते हैं सामान्यतः एक जड़ होता है, तना होता है जिसको स्टेम बोलते हैं, और पत्ती होता है। तना पर शाखाएं रहेंगी, शाखाएं पर पत्ती रहेगा। तो कोई कोई ऐसा फल होता है, कोई कोई ऐसा चीज़ होता है जो अलग अलग चीज़ों का रूपांतरण होता है। जैसे जड़ों का रूपांतरण पूछेगा तो उसमें मूली हो गया, गाजर हो गया, शकरकंद हो गया। मूली अगर आप ध्यान से देखेंगे या गाजर ध्यान से देखिए आप, तो मूली का जो खाने वाला हिस्सा हो गया वो अलग हो गया। खाने वाले हिस्सा और जहाँ से पत्ती निकला है, पत्ती निकला है तो उन दोनों के बीच में एक बहुत ही चपटा सा एक डिस्क जैसा एक फ्लैट फ्लैट एक स्ट्रक्चर होगा, वही उसका तना है। तना बहुत ही छोटा महीन हो गया है, तना बहुत ही छोटा और महीन हो गया है। पत्ती तो आपको दिख ही रहा है, और ऊपर पत्ती, बीच में तना, और तने के नीचे खाने वाला भाग ये जड़। तो मूली क्या है? मूली जड़ है। मूली जड़ का रूपांतरण है। जल उस तरह से खाने जैसा बन गया है और तना एकदम चपटा, जड़ और जड़ और पत्ती के बीच में तना एकदम चपटा सा स्ट्रक्चर बच गया है। तो मूली, गाजर, शकरकंद ये सब जड़ के रूपांतरण हैं। तना का रूपांतरण जैसे आलू हो गया। आलू को आप ध्यान से देखें तो आलू की बोलते हैं आंख। आलू में छोटे छोटे गड्ढे होते हैं आंख जैसे, ठीक है, उसी आंख से जड़ निकला रहेगा। जो आलू मार्केट में बिकता है उसमें आपको नहीं दिखेगा, वो झड़ जाता है कमज़ोर होकर जड़। लेकिन जब आप मिट्टी से निकालेंगे आलू या खेत में देखिए आप ध्यान से, तो जो आलू की आंख होती है उसी में छोटे छोटे रेसे जैसे जड़ दिखाई देगा। तो वो तो जड़ हो गया ना। तो आलू क्या है? आलू तना है। क्यों तना है? क्योंकि उसके ऊपर तो पत्ती दिख ही रहा है ना आलू के ऊपर। आलू को ज़मीन के अंदर, आलू कहाँ ज़मीन के अंदर उगता है ना, ऊपर तो पत्ती दिखती है आपको, तो ऊपर पत्ती हो गई, आलू तना हो गया और आंख से निकला हुआ जड़ हो गया। तो इसी तरह से हल्दी भी, अदरक भी, दूब घास भी। दूब घास क्या होता है? ऐसे ज़मीन के समानांतर चलता है ना, ज़मीन के समानांतर चलेगा, ऊपर पत्ती जैसा निकला रहेगा, तो पत्ती तो अलग हो गया, लेकिन जो समानांतर चीज़ है वो तो तना हो गया ना, और जड़ मिट्टी के अंदर रहेगा उसका। गन्ना भी क्या है? तना का रूपांतरण है। गन्ना तना का रूपांतरण है, जड़ तो अलग हो गया और पत्ती अलग हो गई उसकी, ठीक है, पत्ती निकली रहती तना से। और पत्ती का रूपांतरण एक घटपर्णी, घटपर्णी मेघालय वगैरह में जो आ, खासी नामक पहाड़ी है उसमें बहुतायत से पाया जाता है। और ये पौधे ऐसे जगहों पाए जाते हैं जहाँ पर नाइट्रोजन की कमी होती है, जिस मिट्टी में नाइट्रोजन कम होता है उसी में पाए जाते हैं। ध्यान से देखिए आप, एक कलश जैसा है, एक घड़ा जैसा है, इसके इसीलिए इसको बोलते हैं घटपर्णी। एक घड़ा जैसा चीज़ है, इसमें बीच में छेद है, नीचे गहरा सा बना हुआ है घड़ा, ऊपर एक देखिए ढक्कन जैसा बना हुआ है। जैसे इस पर कोई आ, कीड़ा मकोड़ा बैठेगा ना तो झट से ये ढक्कन बंद हो जाएगा। अब कीड़े में क्या है, कीड़े मकोड़े के अंदर नाइट्रोजन मिल जाएगा, तो कीड़ा बेचारा ढक्कन बंद होने के बाद नीचे गिर जाएगा और नीचे एंजाइम से पच जाएगा, कीड़ा ख़त्म और पौधे को मिल जाएगा नाइट्रोजन। तो ये है पत्ती का रूपांतरण। ये पत्ती ही इस रूप में आ गई है।
और बता ही दिया केसर क्या है। केसर स्त्री जननांग का जो भाग है, स्टाइल और स्टिग्मा वही है। और लौंग, लौंग बंद कली है। <coughs> कली ही बाद में खिलकर फूल बनेगी ना, तो फूल खिलने से पहले जो अवस्था है उसको बोलते हैं कली। तो इसी कली को तोड़ लेते हैं और सुखा देते हैं तो बन जाता है लौंग। तो ये रहा हमारा जंतु और पौधे का पूरा वर्गीकरण। इसी में से तमाम सवाल आ जाएंगे। अधिकांश मैंने कवर कर दिया है, नब्बे परसेंट कवर कर दिया है। जो छूटेगा भी उसको अब आप, आप खुद से ही समझ जाएंगे, क्योंकि आप पूरा क्लासिफिकेशन समझ लिए तो आप बीच में समझ जाएंगे कि ये सवाल कहाँ से उठाया है। तो उसको लगाएं आप मेरे साथ, आप भी मेहनत करिए, कर ही रहे हैं और करते रहिए। पढ़ाई का कोई लिमिट नहीं होता है। मैं सब कुछ नहीं पढ़ा सकता, कोई भी अध्यापक सब कुछ नहीं पढ़ा सकता। PCS निकालना एक तपस्या की चीज़ है। आप लगिए, मैंने सब आपको बेसिक फ्रेम, सारा थीम, सारा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बता दिया, ठीक है। तो तो इसमें कोई भी डाउट आपको हो आप पूछ सकते हैं अवश्य, कि मैं अपने तरीके से पढ़ा रहा हूँ। हो सकता है कि मैं उन फंडामेंटल चीज़ों को इक्का दुक्का छोड़ दिया हूँ जो आपके लिए इम्पोर्टेंट हैं, तो ऐसा कुछ है तो आप बताएं उसको, ठीक है। और जो भी दिक्कत होता है कमेंट में लिखिए, या तो अच्छे से पूछना है तो हमारा जो फेसबुक ग्रुप है जिसका वही नाम है जो इस चैनल का नाम है, P C S Mantra by doctor Vivek, उसमें आप पूछ सकते हैं, ठीक है। तो Biology में एक लेक्चर और लूँगा, उसमें बेसिकली हम आ, मानव की बात करेंगे, मानव शरीर की जो तमाम चीज़ें हैं, रक्त समूह है, जेनेटिक्स है, अपना जो डी एन ए, क्रोमोसोम, ये सब चीज़ें हैं, ठीक है। दांत पर पूछ देता है सवाल, पाचन तंत्र पर पूछ देता है, तमाम सवाल पूछ देता है। एक लेक्चर लूँगा। और केमिस्ट्री में एक लेक्चर, फिजिक्स में एक लेक्चर, एक एक लेक्चर तीनों में कुल तीन लेक्चर करके साइंस खत्म कर देंगे, ठीक है। तो मिलते हैं इस अगले लेक्चर में, तब तक के लिए नमस्कार।